हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो जैसे कि आपको पता है, हम लोगों ने एक लेक्चर सीरीज शुरू करी है जिसमें हम लोग जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के जो क्वेश्चंस आते हैं, खासतौर पे एसएससी में या आपके जो Jkssb के एग्जाम्स है, सीसैट में भी आपको बहुत बार देखने को मिलते हैं। तो हम लोग इस टॉपिक को कर रहे हैं सीक्वेंस वाइज। डेली एक क्लास आपको मिलती है। आज हम लोग करेंगे स्पेस VISUALISATION के ऊपर क्वेश्चन। इससे पहले हम लोगों ने जो चीज़ें डिस्कस करी थी उन सबसे ये चैप्टर थोड़ा सा अलग है। बाकी के चैप्टर थोड़े से इजी थे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। सिलेबस पे एक बार नजर डालते हैं। ये एक जर्नलाइज सिलेबस होता है एसएससी की अगर बात करें उसका भी, और अगर आपके स्टेट एग्जाम्स की बात करूं तो उनका भी। तो रीजनिंग में हम लोगों ने सिंबॉलिक ऑपरेशंस को देखा था, जिसमें आप लोगों को सिंबल्स को डिकोड करके फिर सिंप्लीफिकेशन के थ्रू सिंप्लीफाइड वे में उसको आंसर निकालना होता है। ट्रेंड्स के हम लोगों ने क्वेश्चन देखे थे जिसमें मैट्रिक्स कोडिंग आपकी यूज हो जाती है। स्पेस ओरिएंटेशन में हम लोगों ने वाटर इमेज, मिरर इमेज के क्वेश्चंस को देखा था। एक छोटी सी टाइप होती है, उसको हम लोग प्रैक्टिस सेट में ही डायरेक्ट करेंगे। उसके बाद अब आता है स्पेस VISUALISATION। अब स्पेस VISUALISATION होता क्या है? देखो, स्पेस VISUALISATION से आप लोगों को एक चीज समझ आ जाएगी कि यहाँ पे भी जैसे स्पेस ओरिएंटेशन था, आपको बस इमेजिन करना है, आप लोगों को एबिलिटी अपनी यूज करनी है ताकि आप लोग इस फिगर्स को जो है कंक्लूजन तक पहुंचा सके। तो इसमें काफी सारे बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना। मैं दो से तीन बेसिक चीजें आपको बताऊंगा हमेशा की तरह, जो आपको सारे क्वेश्चंस करने में हेल्प करेगी। इसी के साथ साथ ये आप लोगों का एक Mock Test शेड्यूल जो है वो चल रहा है। आप लोगों का आज इलेक्शन असिस्टेंट का Mock Test सेवेंथ और स्कॉस्ट का Mock Test वन भी आपको अब अवेलेबल हो चुका है, तो आप लोग इसको दे सकते हैं। इसके अलावा जेई के टेस्ट ये हम लोग सब फरवरी से शुरू करेंगे, और जो लोग भी ये टेस्ट सीरीज कोर्सेज कुछ भी लेना चाहते हैं, आप लोगों को TRIPLE S की ऐप को डाउनलोड करना है, आप लोगों को वहां पे कोड यूज करना है इंडिया, आप लोगों को वहां पे स्पेशल डिस्काउंट जो है, एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है, वैसे भी कोर्सेज चार पाँच सौ रुपए के हैं, उस पर भी आपको डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। और अगर आपको ये सब एक ही सीक्वेंस में चाहिए तो आप VLW पंचायत सेक्रेटरी का कोर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें बहुत जल्द अब आपके प्रैक्टिस सेट जो है वो शुरू हो जाएंगे। आप लोग जितनी चीजें पढ़ी अब उसको अप्लाई करना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहली चीज मैंने आप लोगों को बताया स्पेस VISUALISATION के बारे में। देखो, स्पेस VISUALISATION की अगर मैं बात करूं, स्पेस VISUALISATION होता क्या है, आप लोग ये लाइन से भी समझ चुके होंगे। ये एक एबिलिटी आपकी टेस्ट करता है एग्जामिनर कि आप लोग कैसे ये जो भी टू डी या थ्री डी फिगर्स हैं, आमतौर पर मैक्सिमम आपको थ्री डी फिगर्स देखने को मिलती है, जिसको आप लोग सॉल्व करते हैं। मैक्सिमम टाइम आप लोगों को या तो क्यूब की फॉर्म में क्वेश्चन दिया जाएगा या डाइस की फॉर्म में दिया जाएगा, और आपको ये पूछा जाता है। अब डाइस की फॉर्म में क्वेश्चन भी दो से तीन तरीके से बनते हैं, क्यूब के क्वेश्चंस भी दो तीन तरीके के बनते हैं, हम उसको डिस्कस करते हैं। आप लोगों ने घर पे ये मैं मान के चलता हूँ, डाइस की अगर बात करूं सबने देखा होगा डाइस क्या होता है। डाइस को हिंदी में हम लोग पासा कहते हैं, जिसको आप लोगों ने अगर कभी लूडो खेली है, अगर आप लोगों ने कभी महाभारत देखी है, वहां पे बहुत बार यूज हुआ था। ठीक है, शकुनी मामा आप लोगों को याद होगा। वैसे ही लूडो में हम लोग खेलते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा स्टैंडर्ड डाइस यहाँ पे दो तरीके से आते हैं। पहला होता है एक आपका स्टैंडर्ड डाइस, ठीक है, अब स्टैंडर्ड डाइस क्या होता है? स्टैंडर्ड डाइस की अगर मैं बात करूं तो स्टैंडर्ड डाइस आपका कुछ इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलता है। ठीक है, इस तरीके का होता है। अब वहां पे जो नंबर्स लिखे होते हैं वो इस तरीके से लिखे होते हैं। स्टैंडर्ड डाइस की अगर मैं बात करूं, स्टैंडर्ड डाइस में याद रखना जो हम लोग लूडो में खेलते हुए यूज करते हैं उसको हम लोग स्टैंडर्ड डाइस कहते हैं। इसमें हमेशा सम ऑफ ऑपोजिट फेसेस जो होता है वो हमेशा इज इक्वल टू सेवन होता है। पहला पॉइंट तो आपको ये बताऊंगा। देखो स्टैंडर्ड डाइस के पेपर में क्वेश्चन नहीं आते, ये भी मैं आपको बता दूं, बहुत रेयर, मुझे आज तक नहीं लगता मैंने अब कभी अपने एक्सपीरियंस में आठ से नौ साल के कभी स्टैंडर्ड डाइस का क्वेश्चन पेपर में देखा होगा। हाँ, पहले कभी पूछा गया हो तो उसका हम कह नहीं सकते, लेकिन स्टैंडर्ड डाइस पे क्वेश्चन नहीं आते। लेकिन आपको ये एक बेसिक चीज जो है वो आपको होगी, आपके घर पे अगर डाइस होगा तो आप उसको जरूर देख लेना। यानी कि अगर वन है तो उसके ऑपोजिट फेस जो होगा, यानी कि जो इसके बैक साइड यहाँ पे फेस होगा, मैं अब इसको थोड़ा सा इस तरीके से बना दूं, ठीक है। अब अगर मान लो ये फर्स्ट फेस पे वन है, इस फेस पे फाइव है और इस फेस पे फोर है, तो जो बिल्कुल बैक साइड पे देख रहे हो वहां पे आपको दिखेगा सिक्स। क्यों? क्योंकि स्टैंडर्ड डाइस में इनका सम क्या होता है, सेवन। अब यहां पे फाइव है तो इसके ऑपोजिट यहां पे कौन सा होगा, यहां पे होगा टू, ठीक है, क्योंकि सम सेवन होता है। और ये ऊपर फोर है तो ये जो नीचे होगा वो क्या होगा, ये होगा थ्री। आप लोग घर पे डाइस उठाना, आप एक बार इसको चेक कर लेना। ये स्टैंडर्ड डाइस के केस में चीजें जो हैं वो होती हैं। अब हम बात करेंगे जर्नल डाइस के ऊपर। जर्नल डाइस में क्या होता है, देखो जर्नल डाइस मतलब जर्नल डाइस आपको जो फिगर है वो आपको इसी तरीके से एक डाइस या क्यूब की फॉर्म में देखने को मिलती है, लेकिन वहां पे ये रूल जो है ये एप्लीकेबल नहीं होता है। एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब हम लोग इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि अब ये होगा क्या, करेंगे कैसे। सबसे पहली चीज जर्नल डाइस में आपको बता दूं, मान लीजिए वो भी सेम आपका इसी तरीके से एग्जामिनर दे देता है वन टू और थ्री लिख के। अब यहां पे एक चीज याद रखना, अब मैक्सिमम क्वेश्चन जो बनते हैं ना वो ये पूछा जाता है कि बताओ वन के ऑपोजिट में क्या होगा, थ्री के ऑपोजिट में क्या होगा, या कौन सा ऐसा नंबर है जो वन के ऑपोजिट में हो ही नहीं सकता। क्योंकि ऑपोजिट मतलब मैंने आपको जैसे अभी बताया कि इस तरीके से आपका एक डाइस है, मैं थोड़ा बड़ा बनाता हूं ताकि आपको एक याद रहे। जैसे मान लो अगर यहां ये जो फ्रंट में है यहां पे अगर वन है, मान लो इसके यहां पे टू है, इसके अपर साइड पे थ्री है, तो आपसे पूछा जाएगा बताओ वन के ऑपोजिट क्या है ऐसी चीजें जो होगी। बड़ी बार एग्जामिनर दो दो डाइस दे देता है तो उसके बाद पूछता है। तो अब यहाँ पे सारी जो चीजें आती है ये आती है आपकी किस पे, विजुअलाइजेशन पे, कि आप किस तरीके से चीजों को विजुअलाइज करते हो, इसीलिए इसका नाम है स्पेस विजुअलाइजेशन। अब दो रूल बताऊंगा, ज्यादा से ज्यादा दो रूल आपको जो मैं यहाँ पे लिखवाऊंगा उनको नोट करना आप लोगों को। जो डाइस के क्वेश्चंस आते हैं बेसिकली इस तरीके से क्यूब के क्वेश्चंस आते हैं, इसमें आपको कभी गड़बड़ नहीं होगी। रूल नंबर वन आप लोग लिख लीजिए क्या होगा, पहले मैं आपको बता देता हूं, मान लीजिए इस तरीके से आपके पास दो डाइस गिवन होंगे पेपर में। <clears throat> मान लीजिए फोर है, सिक्स है, टू है, और दूसरा एक जनरल डाइस आपको इस तरीके से गिवन है जिसमें आप मान लीजिए फाइव है, सिक्स है और थ्री गिवन है। अब अब पहला रूल क्या कहता है, जब when one number is common in both the dices. अब मान लीजिए एक डाइस, दो डाइस गिवन है आपको और एक नंबर, कौन सा नंबर, जैसे यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, छह, ये क्या है, कॉमन है दोनों में। अब इसमें आपको पूछा जाता है बताओ आ, इसके ऑपोजिट क्या होगा, छह के ऑपोजिट क्या होगा। अब इस केस में क्या होता है, देखो छह के एडजेसेंट कौन है। अब यहां पे एक चीज को देखना, डाइस नंबर वन की बात करूं तो छह के एडजेसेंट कौन सा है, फोर, छह के एडजेसेंट है फाइव, सॉरी, और दूसरे इसी केस में कौन सा है, टू। ठीक है, पहला आप लोगों ने देखा क्या है, छह के एडजेसेंट फोर है और छह के एडजेसेंट ही है आपका टू। इस केस में दूसरे डाइस में क्या है, दूसरे डाइस में आपसे पूछा गया है यहाँ पे कौन सा है फाइव और यहाँ पे कौन सा है थ्री। अब एक और चीज याद रखना, अब ये सब एडजेसेंट है तो ऑपोजिट कौन सा होगा, जो हमारा रह जाता है, यानी कि छह के जो बच गया है वो कौन सा है, वो बच गया है वन, यानी कि वन जो है वो ऑपोजिट होगा छह के। लेकिन एग्जामिनर अगर मान लीजिए कभी आपसे क्वेश्चन पूछता है कि बताओ क्वेश्चन में which number is opposite to four, अब इस केस में आप क्या करोगे, अब इस केस में इस जो रूल को लिखवाऊंगा ध्यान से लिखना, हमें हमेशा जो भी नंबर हमारा कॉमन होता है वहां से हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है। क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या होती है ये, ठीक है, और इसको इसी सीक्वेंस में हमें लिखना है। जैसे यहां छह है, छह के क्लॉकवाइज में पहले मैं चार लिखूंगा, फिर क्लॉक ऐसे आएगी दो, छह के यहां पे आ जाएंगे क्लॉकवाइज में पहले पांच आएगा, फिर क्या आएगा तीन। और यहां पे इस चीज को याद रखना, जब भी कभी भी आपका एक नंबर कॉमन होगा दो डाइसेस डाइस में, ये आपस में ऑपोजिट होंगे। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर आजकल जो लेटेस्ट पैटर्न चलता है इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है, तो आपको यहां पे ये याद रखना। और जो बच जाएगा वो किसके ऑपोजिट होगा, वो होगा छह के ऑपोजिट, यानी कि चार के ऑपोजिट पांच होगा और दो के ऑपोजिट तीन होगा। पहला रूल यहां पे ये कहता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को मूव करना है और उसको हम लोगों को लिख देना है एज it is. पहला पॉइंट क्लियर है यहां तक। इसके अलावा एक और रूल है वो मैं आपको बताऊंगा कि ये क्लोज डाइज में आता है। रूल नंबर सेकंड क्या कहता है, देखो रूल नंबर सेकंड क्या कहता है, when two numbers are common in both the dice. ठीक है, अब मान लो अब क्या है, इस केस में क्या है, आपको दो डाइस गिवन है, मैं बना देता हूं यहां पे। ठीक है, दो डाइस आपको गिवन है और दो नंबर जो है वो कॉमन है, फाइव फोर सिक्स और सिक्स वन फोर, यानी कि एक आपका सिक्स कॉमन है, एक आपका फोर कॉमन है, एक आपका सिक्स कॉमन है, एक आपका फोर कॉमन है। अब इस केस में क्या होगा, अब देखो इस केस में क्या होता है, जो नंबर आपका गिवन होता है, जो आपके अलग से नंबर होते हैं, वो आपस में क्या हो जाते हैं, ऑपोजिट हो जाते हैं। बस आपको ये याद रखना है। अभी तक जो पढ़ा मैं एक बार आपको वापस से VISUALISATION में बता देता हूं। सबसे पहली चीज हम लोगों ने क्या देखा था, स्पेस VISUALISATION को हम लोगों ने शुरू किया था। VISUALISATION होती है आपकी एबिलिटी, आपको ये फिगर्स दी जाती है, आपको जैसे विजुअलाइज करनी है चीजें दिमाग में, इसमें आपको सिर्फ सोचना है कि कैसे चीजें हो सकती है। डाइस के ऊपर जो क्वेश्चंस बनते हैं, एक आता है हमारा सबसे पहले स्टैंडर्ड डाइस। स्टैंडर्ड डाइस का हम लोगों ने क्या देखा, sum of opposite faces is always seven. अब जो अगर मान लीजिए आपके घर पे डाइस है, आप उठा के देख लेना, चेक कर लेना, आपको ये जो है इसी तरीके से मिलेगा। वन के ऑपोजिट सिक्स होगा, फाइव के ऑपोजिट टू होगा, फोर के ऑपोजिट थ्री होगा। पेपर में क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन आता है in standard dice what is opposite to three, सीधा दे दिया जाएगा, फिगर भी नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा। तब आप लोग कई बार बच्चा अगर जिसने नहीं पढ़ा होता वो पेपर में बोलता है यार यहाँ पे तो फिगर ही नहीं गिवन थी, हम कैसे बता सकते थे। तो याद रखना सम क्या होता है, सम हमेशा सेवन के बराबर होता है, तो ऑपोजिट कौन सा होगा, फोर। इसके बाद दूसरा चीज हम लोगों ने देखी क्या, जनरल डाइस। अब जनरल डाइस में क्या होता है, जनरल डाइस में ना ये फिक्स नहीं होता, वन टू थ्री ऐसा इसमें सेवन वाला कंसेप्ट नहीं चलता। बट इसमें दो रूल है जो आपको देखने को मिलते हैं। पहला क्या है, पेपर में दो डाइस आपको गिवन होते हैं, हमेशा आपको दो दिए जाएंगे, उसमें एक नंबर कॉमन होगा और आपको पूछा जाएगा इस तरीके से क्वेश्चन, जैसे कि यहाँ पे आपका सिक्स था, आपको पेपर में पूछा जाएगा कि थ्री के ऑपोजिट कौन सा है, टू के ऑपोजिट कौन सा है, फोर के ऑपोजिट कौन सा है, फाइव के ऑपोजिट कौन सा है। तो रूल मैंने आपको बताया हमें क्या करना होता है, हमें हमेशा जो कोई भी, अब जैसे मान लो यहाँ पे फोर है, थ्री है, टू है, ठीक है, इसको मैं इस तरीके से बना लेता हूँ थ्री वन फाइव, ठीक, मान लो इसको कुछ भी इस तरीके से। अब पहली चीज थ्री के ऑपोजिट कौन सा है जो इनमें यूज ही नहीं हुआ, यानी कि छह। अब हमें क्या करना होता है, हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना होता है। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे चलेंगे, थ्री के ऑपोजिट जो साथ में एडजेसेंट है उसको लिखेंगे ऐसे फोर टू, और इसमें क्या लिखेंगे, इसमें लिखेंगे वन फाइव, फोर के ऑपोजिट वन, टू के ऑपोजिट फाइव। बस आपको ये पहला कंसेप्ट याद रखना है, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्या है, इसके आता है जब दो नंबर कॉमन होते हैं तो उसमें जो भी आपका रह जाता है वो आपस में क्या हो जाते हैं, वो ही आपके ऑपोजिट हो जाते हैं। यहां तक क्लियर है ये चीजें, और यहां तक ये चीजें क्लियर है, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। अभी तक जो चीजें करी हैं उसमें कोई प्रॉब्लम तो एक काम करते हैं, ओपन डाइस को करने से पहले हम लोग एक बार ना पहले इनके क्वेश्चंस को ही यहाँ पे डिस्कस कर देते हैं।
अब यहाँ पे एक चीज दी गई है, अब आपको पूछा गया है पहले क्वेश्चन में आपको चार अलग अलग क्या दी है, पोजीशंस दी गई हैं डाइस की, और आपको पूछा गया है which number is on the face opposite six. अब पहले आप लोग इस क्वेश्चन को एक बार करके देखो, पहले हम लोग करेंगे, फिर एक और कंसेप्ट यहाँ पे यूज होता है ओपन डाइस का, वो भी हम लोग देखेंगे, VISUALISATION में ही आता है ये। अब बताओ कौन है जो सिक्स के ऑपोजिट होगा। देखो सबसे पहली चीज हम लोगों ने क्या देखा, सिक्स के एडजेसेंट जो जो है वो लिख लेते हैं। सिक्स के एडजेसेंट क्या है, टू और थ्री, और जो एडजेसेंट है वो कभी ऑपोजिट में नहीं होगा। पहले डाइस से ये लिख दिया, दूसरे डाइस में क्या आ गया, सिक्स के एडजेसेंट टू और फोर, यहां से सिक्स के एडजेसेंट क्या आ गया, यहां से एडजेसेंट आ गया फाइव और फोर। अब देखो टू थ्री फोर फाइव एडजेसेंट है, यानी कि ये ऑपोजिट नहीं हो सकते। बचा क्या, बचा है वन, तो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। क्लियर है, ये आता है पहला टाइप। I hope यहां तक क्लियर हुआ होगा। बहुत आसानी से आप लोग ये विजुअलाइज कर लोगे चीजों को, अगर आप लोगों को ये लेक्चर आप लोग देख के जा रहे हैं। अब नेक्स्ट पे आते हैं, how many dots are there on the dice face opposite the one with three dots. अब थ्री डॉट्स के पूछा गया ऑपोजिट कौन सा होगा। अब सबसे पहली चीज थ्री डॉट देख लो कहां पे है। अब थ्री डॉट है ये, एडजेसेंट कौन सा है, छह है, चार है, लिख लो। इस केस में आ जाओ, थ्री है बिल्कुल है, एडजेसेंट क्या है, चार है और एक है। अब यहां पे थ्री डॉट है नहीं, हटा दो। यहां पे थ्री डॉट है बिल्कुल है, एडजेसेंट क्या है, वन और टू। अब यहां पे एक चीज आई है, अब यहां पे आप लोग इस पोजीशन तक पहुंचे हो कि कौन कौन से कॉमन है, वन टू फोर सिक्स, क्या बचा, फाइव बचा, और फाइव क्या हो जाएगा, ऑपोजिट। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर। क्लियर है यहां तक। नेक्स्ट पे आ जाओ। अब यहां पे चार चार डाइस दिए हैं, पेपर में हो सकता है दो डाइस गिवन हो, पेपर में हो सकता है हाँ आपको तीन दिए दी जाए। यूज कैसे करना मैंने आपको बता दिया है। Which number is opposite to three if the four different position of a dice are shown in given below. अब क्या लिखा गया, अब थ्री के ऑपोजिट वापस पूछा गया। अब थ्री के एडजेसेंट क्या क्या है, दो और छह। थ्री के एडजेसेंट यहां पे क्या है, एक और छह, और यहां पे थ्री के एडजेसेंट क्या है, पांच और एक। हम लिख दो क्या क्या है, एक दो पांच छह, क्या बचा हमारा, बचा चार, यानी कि इसका सम सात हो गया। ये तो चलो अलग बात है, जो पूछा गया वो हम लोगों ने निकाल दिया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आंसर। नेक्स्ट पे आ जाओ। अब वापस से आपको इस तरीके से फिगर गिवन है, आपको पूछा गया है छह के ऑपोजिट कौन सा। अब देखो सीधा हमें छह पे जाना है, तीन पांच और एक यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनता है, क्योंकि अब यहाँ पे दो भी है और चार भी है, आप कैसे करोगे। छह के साथ पूछा गया है। अब यहाँ पे आओ, अब ये क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा अच्छा है, अब इसको ध्यान से देखो क्या होगा।
हमसे पूछा गया है छह के ऑपोजिट कौन सा है। चार डाइस गिवन है, लेकिन तब भी हमें थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। अब सबसे पहली चीज क्या है, छह के पास हम लोग देख लेते हैं छह के एडजेसेंट कौन कौन से है, पहले तो वो हटा दो। छह के एडजेसेंट क्या है, तीन है, पांच है, एक है, यानी कि ये तीन तो हो नहीं सकते। अब बचे क्या, अब बचे हमारे पास दो और चार। अब इनमें से कोई एक होगा, अब वो कैसे चेक करोगे बताओ। अब आप लोग यहाँ पे इस क्वेश्चन को देखो और आप लोग मुझे बताओ। अब यहाँ पे एक चीज हम देख सकते हैं, मैं सबसे पहले क्या करता हूं, मान लो मैं दो को देखता हूं इसी फिगर में कि दो के एडजेसेंट यहां पे हमें क्या क्या गिवन है। दो के एडजेसेंट हमें गिवन है चार, पांच, ठीक है। और मैं वापस से चार को देखता हूं, चार के एडजेसेंट हमें क्या क्या गिवन है, तीन, पांच, चार के एडजेसेंट और क्या गिवन है यहां पे, अब ये है। अब अब आप मेरे को बताओ किस तरीके से इस क्वेश्चन को करोगे, कैसे आंसर निकालोगे बताओ। <clears throat> इसमें एक बहुत छोटी सी चीज है जो आप लोगों को स्ट्राइक कर जाएगी तो आप इसका आंसर निकाल दोगे, या तो मैं इसको आपको होमवर्क देके चले जाऊंगा। मैं चाहता हूं इस क्वेश्चन पे आप लोग सोचो, आप लोग इसका आंसर निकालो, आप लोगों को चीजें सीखने को मिलेंगी। तो आप लोग पहले मेरे को इसका कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ क्या होगा आंसर, दो होगा, चार होगा, क्या होगा इसका आंसर बताओ, क्या आंसर होगा इसका। एक काम करते हैं, मैं इसको आपको देता हूं होमवर्क। अगर आप लोगों को इसको नहीं समझ आएगा, मैं अगले लेक्चर में इसको पहले आपको समझाऊंगा, बट ये मैं आपको होमवर्क देके जा रहा हूं ताकि आप लोग इस पर सोचो, आप लोग इसका आंसर निकालो और आप लोग इसको लिखो। अब दो होगा या चार होगा, दो ऑप्शन तो देखो एलिमिनेट हो गए। अब आपको बताना है कि इसका आंसर होगा तो होगा क्या। तो ये क्वेश्चंस है, ये VISUALISATION के क्वेश्चंस आते हैं किसमें, जब आपका क्लोज डाइस होता है, यानी कि जो आपका इस सीक्वेंस में गिवन होता है। यहां तक क्लियर है? क्लोज डाइस में जो कुछ कंसेप्ट पढ़े वो यहां तक आप लोगों को आई होप क्लियर हो गए होंगे। अब नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट एक आता है हमारा ओपन डाइस। अब आप लोग सोचोगे ये ओपन डाइस क्या भला है। अब कई बार क्या होता है, VISUALISATION की कंसेप्ट है सारा, आपको ना इस तरीके से एक डाइस जो है वो गिवन होता है, ओपन फॉर्म में आपको डाइस दे दिया जाता है कि मान लो इसको लिख देते हैं दो चार एक पांच तीन छः। अब एग्जामिनर बहुत चालाक है, वो कहता है पहले विजुअलाइज करो, पहले इसको एक डाइस बनाओ और उसके बाद क्या करो, उसके बाद बताओ इसके ऑपोजिट क्या आएगा, ठीक है। या उसके बाद आपको दे दिए जाते हैं चार डाइस दे दिए जाते हैं, बताओ कौन सा वाला है जो बनेगा। मैं वो भी बना देता हूँ यहाँ पे जल्दी से, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि करते कैसे हैं इसको। इसको वन फोर फाइव कर दो, इसको सिक्स फाइव टू कर दो, और इसको टू फोर वन कर दो। अब मुझे बताओ, अगर मैं इसको डाइस को बनाता हूं, ठीक है, तो यहां पे पहली चीज क्या है, यहां पे मुझे बताना है कि इनमें से कौन सा डाइस है जो बनेगा। एग्जामिनर कई बार ये देता है। अब बच्चे कई बार ना बहुत सारा दिमाग लगाते हैं, वो इसको कोशिश करते हैं, हाँ इसको फिट करेंगे, कैसे होगा कैसे नहीं होगा। बेसिक रूल है, ध्यान रखना, कभी भी एग्जाम में गलती नहीं होगी। पहला पॉइंट क्या कहता है, हमेशा ध्यान रखना, जो भी आपका एक छोड़ के चले जाओ वो क्या होंगे आपके ऑपोजिट, और ये दो बचा और ये छह बचा, ये आपस में ऑपोजिट, ठीक है। अब आप इसको ना एक काम करना, काट के फिक्स करके अपने एंड पे बनाते रहना। मैं आपको बेसिक चीज बता रहा हूं। ऑल्टरनेट नंबर जो होते हैं, ऑल्टरनेट नंबर बोल रहा हूं, एडजेसेंट नहीं कह रहा, ऑल्टरनेट मतलब एक छोड़ के, are opposite to each other. अब इस फिगर पे अगर मैं आऊंगा तो तीन का ऑपोजिट क्या हुआ, एक, पांच का ऑपोजिट क्या हुआ, चार, और दो का ऑपोजिट क्या हुआ, छह। ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब हमें पूछना है डाइस कौन सा बनता है। डाइस वो बनेगा, देखो अगर इसमें किसी में भी ऑपोजिट नंबर आपका अगर साथ में लिख दिया है, एडजेसेंट बना दिया, वो तो ऑब्वियसली गलत हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, तीन और एक को क्या कर दिया, साथ में लिख दिया, ये गलत है। अब पांच और चार को यहां पे साथ में लिख दिया, ये गलत है। अब नेक्स्ट पे आ जाओ, देखो दो है, पांच है और छह है, दो और छह आपस में ऑपोजिट है, ये गलत है। अब वन, फोर और टू तीनों अलग है, आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। ये एक बेसिक कंसेप्ट है, बहुत बेसिक चीज है जो आप लोगों को सीखनी पड़ेगी। ये बहुत इजी है। ओपन डाइस अगर आप लोगों ने कभी नहीं पढ़ा ना, मैं आपको बता दूं, मेरे को जब मैं पहले पेपर देता था बिना तैयारी के, तब मैंने पढ़ा नहीं था, तब मुझे ना बहुत कंफ्यूजन होती थी। जब ये क्वेश्चन दिखता था तब मैं सोचता था यार ये अब इसको करूंगा तो करूंगा कैसे। जब चीज़ें पढ़ी तब पता चला कि मैं ही बेवकूफ़ था जो इतना टाइम पेपर में इस पर वेस्ट करता था। एक और ऑप्शन मैं आपको यहाँ पे ऐसे बना देता हूँ, ये आप लोग पहले ट्राई करिएगा, ऑप्शन मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ। अब आप लोग खुद देखिएगा कितनी आसानी से आप लोग इसके आंसर कर दोगे। दो है, तीन है, पांच है, एक, दो, चार। अब आप लोग इसको देखो, सबसे पहली चीज क्या करनी है, सबसे पहले देखना ऑल्टरनेट कौन कौन सा है। एक का ऑपोजिट पांच होगा, चार का ऑपोजिट क्या होगा, चार का ऑपोजिट दो होगा, और ये जो अलग है ये अलग आपस में ऑपोजिट होंगे, छह। ठीक, अब क्या करना है, आप देखो सिंपल है, जिस भी आपको डाइस में तीनों अलग अलग दिख रहे हैं आप इसको आंसर कर दो। अब जैसे तीन है, छह सात में गिवन है, ऑपोजिट फेस है, नहीं होगा। एक पांच ऑपोजिट फेस है, साथ में नहीं होगा। पांच तीन दो, पांच दो तीन, आपका आंसर।
अब मैं आपको एक और यहाँ पे फॉर्म दिखा देता हूँ जो काफी सारी अलग अलग फॉर्म्स में आपको कई बार देखने को मिलती है। अब कई बार इस तरीके से दिया, दे दिया जाता है। अब आप लोगों को ना मैं थोड़ा सा ये कर देता हूँ, हाँ ऐसे ठीक है। अब आप लोग मुझे पहले बताओगे हर एक के साथ कि कौन किसके ऑपोजिट है, दिख तो नहीं रहा, बस ठीक है। अब आ जाओ, वन का ऑपोजिट फाइव, थ्री का ऑपोजिट सिक्स, दो का ऑपोजिट चार। बाद में चेक कर लेंगे, अभी मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए ये बना रहा हूँ। दो का ऑपोजिट चार और तीन का ऑपोजिट छः, ये अलग अलग फॉर्म्स आ जाती है। दो का चार, तीन का पाँच, दो का चार, तीन का पाँच और एक का छः ऑपोजिट फेस। एक का चार, तीन का पाँच, एक का चार, तीन का पाँच और दो का छः। नेक्स्ट पे आ जाओ, एक का ऑपोजिट कौन सा होगा, चार होगा, तीन का ऑपोजिट क्या होगा, छह होगा, और दो का ऑपोजिट क्या होगा, दो का ऑपोजिट होगा आपका पांच। इस तरीके से ना कई बार दे देता। अब यहां पे बच्चा कहता है अब इस इस केस में क्या करेंगे, इस केस में कुछ नहीं करोगे, आपको मैंने बताया है ऑल्टरनेट आप लोगों को ढूंढने हैं, आप लोग इस तरीके से ऑल्टरनेट चलाओगे। एक का तीन होगा, चार का छह होगा और जो बच गया वो आपस में ऑपोजिट होंगे। चेक कर लो, एक सेकेंड रुकिएगा। अब यहाँ पे आप लोग खुद चेक कर लो, एक का ऑपोजिट तीन था, दो का पांच था, चार का छह था, और ये आप लोग खुद चेक कर सकते हो। और आपने अगर एक बार अगर इसको कर लिया तो आपके लिए ये बहुत आसान हो जाएगा पेपर में ओपन डाइस के क्वेश्चंस को करना। विद इन सेकंड्स आप लोग इसका आंसर कर लोगे। अब ओपन डाइस के थोड़े से क्वेश्चंस देख लेते हैं, दो तीन क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, दो ही करेंगे फिलहाल। अब आप लोगों के लिए पहली चीज ये है, अब क्या पूछा गया है पेपर में, क्वेश्चन आता है इस तरीके से कि आपको बताना है कि भैया कितने कौन कौन से इसमें वो है जो हम लोग बना सकते हैं। अब आ जाओ यहाँ पे, अब पहली चीज है, अब यहां पे देखोगे आप लोग तो ये ब्लैंक है, ठीक, यहां से ये आ गया और ये ऑपोजिट हो गया हमारा इसके। बनाने को है तो क्या है, एक खाली, ये भी खाली, ये सर्कल वाला इसके हमारे स्क्वायर वाले के ऑपोजिट है, और तीसरा क्या है, एक खाली है और एक क्या है शेडेड वाला, ये ऑपोजिट फेसेस आ गए। अब आ जाओ सीधा ऑप्शंस के ऊपर, ये आपस में ऑपोजिट है, यहां पे इन्होंने एडजेसेंट बनाए, नहीं बनेगा। सर्कल और स्क्वायर नहीं बनेंगे। अब स्क्वायर है ये वाला, ये है, ये है, अब ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, चांसेस इसको ले लो, आगे चलो, यानी कि बनने में ये बन सकता है, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि हम लोग दिमाग को चलाएं और बोले नहीं यार ये दोनों यही है, बट ये हो सकता है, एक मान लो ये है, एक ये है, बन सकता है ये। तीसरे पे आ जाओ, सर्कल है, शेडेड पोर्शन है और खाली पोर्शन है। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर हो जाएगा सी और डी दोनों बन सकते हैं।
क्लियर है? अब यहां पे आ जाओ, एफ के ऑपोजिट बी है, ई के ऑपोजिट सी है, ए के ऑपोजिट डी है। अब आ जाओ क्वेश्चन के ऊपर, सीधा ऑप्शन पे आ जाओ। अब एफ ठीक है, ई ठीक है, बी, लेकिन एफ और बी ऑपोजिट है, नहीं बनेगा। एफ और डी, एफ है, डी है, ई है, तीनों अलग अलग है, बिल्कुल बनेगा ये। ई बी सी, ई और सी तो वैसे भी क्या है, ऑपोजिट है, तो ये साथ में बनेगा नहीं। ई ए डी, अब ए और डी ऑपोजिट है, साथ में एडजेसेंट बनेगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर। और ये था आपका पूरा स्पेस VISUALISATION का एक कंसेप्ट। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको चीजें समझाने की कोशिश करी है और मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीजें समझ आई होंगी, क्योंकि स्पेस VISUALISATION में बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम जो है, मैंने बच्चों को मैं कैसे कह सकता हूँ, मैंने खुद काफी प्रॉब्लम फेस करी है पेपर में, जब तक मेरे को इस चीज के बेसिक रूल्स का पता नहीं था। क्योंकि ये VISUALISATION कई बार ना बहुत खराब हो जाती है। मिरर इमेज और वाटर इमेज तो हम लोग कर लेते हैं, लेकिन ये VISUALISATION अगर आप में से किसी को कोई कंसेप्ट नहीं पता और आपके सामने इस तरीके से पेपर में मान लो डाइस बना के आपको कोई दे देता है, ठीक है, और आपको मान लीजिए आप लोगों ने कभी नहीं पढ़ा वन टू फाइव फोर सिक्स थ्री, और आपको सडनली कोई पूछे बताओ भैया दो के ऑपोजिट कौन सा फेस होगा, तब इंसान कंफ्यूज हो जाता है। मैं पेपर में लिटरली मैंने ना पेपर में एक बार दिमाग में पूरा डाइस बनाने की कोशिश की कि इसको मैं ऐसे उठाऊंगा, यहाँ से उठाऊंगा, इसको फोल्ड करूंगा। बहुत टाइम वेस्ट होता है अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता होंगी। और अगर आपको चीज़ें पता, पता है तो आप लोग जो दूसरा बच्चा दो से ढाई मिनट वेस्ट करेगा उसके कंपैरिजन में आप लोग पंद्रह सेकंड में मैक्सिमम आंसर निकाल के आगे बढ़ जाओगे। ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। प्रैक्टिस सेट मैं आपको इसके प्रोवाइड कर दूंगा हमारी ऐप पे, उसको आप लोग वहां से कर सकते हैं। और साथ ही साथ अब हमारा स्पेस VISUALISATION भी जो है वो खत्म आप लोग मान लीजिए हो चुका है। इसके बाद अब हम, हम लोग करेंगे वेन डायग्राम। डेली एक लेक्चर मिल रहा है आप लोगों को रीजनिंग का, और इसमें मैं कोशिश करूंगा कोई गैप ना आए और ये पूरा हफ्ते दस दिन के अंदर अंदर आपका खत्म हो जाएगा। और इस तरीके से मैं खत्म करवाऊंगा कि आपको किसी भी बुक से, किसी भी आप लोग ऐप से, कहीं से भी क्वेश्चन अगर लगाएंगे तो आपके बहुत कम क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपसे नहीं बनेंगे। तो चलिए मिलते हैं कल वेन डायग्राम के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। अगर आप लोगों को ये कोर्स लेना है या आप लोगों को इसका सारा स्टडी मटेरियल चाहिए, टेस्ट सीरीज अगर आप लोगों को कोई भी चाहिए, आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, कोड यूज कर लीजिएगा इंडिया। रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएं फिर से सभी को। तो bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ।